हापूर पे हुई घटना के बाद कानपुर दिहात में लगातार चल कर अधिवक्ताओं का विरोत प्रदर्शन चिला बार एसोसीशन अधिश मुलाम सिंग आदो एकिकत बार एसोसीशन अधिश राधिश श्याम का टियार वह महामंत्री संजे सिंग लगातार अधिवक्ताओं संग कर रहें विरोत हापूर अधिवक्ताओं पर पुलिस द्वारा बबरता पूर्वक पिटाई प्रकरर में हापूर के अधिवक्ताओं द्वारा आंदोरन में समर्थन मागने और बार कॉंसिल द्वारा अंदोरन के सम कांपुत दिहाज बाड संगु की ना भेज़े जाने और जनपन नियाले में दस वर्स गुजर जाने के बाद फिर दक्ताओं के चेंबर समस्या का समाधान ना होने के कार कांपुत दिहाज जनपन नियाले के दिवकता जिला बार एस्सोसेशन अधियरक्ष मुलैम अधिवक्ता जितेन पताव सिंग चोहान ने कहा, जितेन चोहान ने बताया कि बार कॉंसिल से अधिचे पंकश मिश्चा से मोबाइल पर हुई वारता से जानकारी हुई कि अधिवक्ताओं के लगपक सभी मागे, राचे सरकार ने माग लिये, किन्तो इस संबद में बार कॉंसिल द्वारा कोई अधिकरत पत्र ना जारी करने के का आम अधिवक्ता अपने को ठगा महसूस कर रहा है, और बार कॉंसिल के प्रति बेहत आक्रोस में, जिला बार एसोसेशन अधिश मुलायम सिंग्यादों ने कहा कि हापुर के घटना में पूरी प्रदेश के अधिवक्ताओं को आंधोलित किया था, किन्तो बार कॉंसिल ने आंधोलन को अपने हाथ में लेकर आंधोलन लिखे निदेशों के तहट जारी रखा, जिसके तहट जिले के अधिवक्ताा आंधोलन रखते, किन्तो अंधोलन के मागे पूरी हुई या नहीं की, संबंद में कोई लिखे सुचना ना दिये जाने तता पूरों में बार कॉंसिल द्वारा जारीपत्र प्रिदेश के समस्ते जिलों के अधक्षिकों महामंतियों कोहलाबाद में बार कॉंसिल ने 17 सितंबर को मीटिंग में बुलाए जाने से जिले के दिवक्ता आसमंजस किस्ति में है और जन्पद नियाले में दिवक्ताओं के चेंबरों के समस्या का समाधान कोई वारता तक समक्ष पक्ष द्वारा ना किये जाने से अधिवक्ता नयाइक कार से विरत रहें कहा कि आगे का नयाएक कार से विरत रहे आंदोलन जारी रखनी के विशे में निर्ने एक एकरत बाहर सेसेशन के साथ पैठक कर लिया जाएगा आंदोलन में प्रमकुरूप से संपतला लियादो विश्वनाद के टियार हैशन चत्तुरवेदी मुहमद आसिव राजकिशोदोरे सुरेंद्रपाल सवेर्ण सिंग जितेन बाबु महंदर सिंग दीपक पांडे राजिन दिर्वेदी सुभास यादो विश्वनाद सिंग वि प्रियंदपाल अशोक प्रियंद कटियार राज़पाल संदीप पांडे रहें निव जुतर पिदे चैनल से विजशंका कॉसर की रिपोर्ट क्यों सिंगे हुआ है छी तरती हैुआ कि डिचानल ुछान टीका सिंगए 2..